हलो गाईज़ आप लोगा स्वागत है आपके अपनी यूटूब चाहे देल टॉफर सिंग पर तो डेली की तरह हम लोग आज भी मॉनिंग अपडेट लेकर आए हैं तो आज जो हैं जितनी भी इंपोर्टेंट अपडेट आज के नियूज पेपर में हैं उन सभी अपडेट क हम लोग एक एक करके देखेंगे लेकिन जो भी साथ ही हमारे चैनल पर नए है वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप भी विल्कुल सही तरीके से अपडेट पासकें तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को चले गए तो वीडियो स्टार्ट कर से इसको डिजाइन किया गया है साथी साथ इसमें जो है लेंगज भी बहुत अच्छी तरीकर लिखी गई है चार महने की करेंट अपर यानि यह कंप्लीट इस्टिडी गाइड है जो आपको आनलाइन भी मिल जाएगी जिसके लिए मने डिस्क्रिप्सन बॉक्स में लिंक पहसे बिले सकते हो मार्केट में भी आपको कए जो भी दुकान है जहांपर इबूक ईश्टोर सौफ है आप जा यहांपर भी जाकर आप इसको ले सकते हो तो बहुतरी ढता लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप ले लिजीए और आप साथा मैं यहानिके प्रैक् बग हर एक न्यूज टेपर में है और चुनाओ की वज़ा से अब की बार जो सरकार है समाज कलनार भी भाग है वो अब की बार इसकॉलर सिफ जादा बच्चों को देने की जो है सोच रही है एक अच्छी कबार है सभी बच्चों के लिए इसमें लिखा है कि 16 लाग से जादा क फीस भर पाई और जीफ चालू सेक्चिक सत्र में इस बार पिछले सत्र के मुकाबले करीब 16 लाग अदिक छात्रों को छात्र विर्थी और फीस, भर पाई की सुभिधा मिलेगी पिछले सेक्चिक सत्र में कोरोना संकट के चलते तो आप देख सकते हैं इसमें एक सबसे अच्छी खबर तो यह है कि अब की बार तकरीवन 16 लाग चात्रों को जो है जादा जो है स्कॉलर्सिप दी जाएगी समझ में आई बात तो अब की बार जो है सभी लोग फॉर्म डाल दीजी कोई दिक्कत है तो करेक्शन करवा लीजिएगा डेट आएगी उसकी जब डेट के बार मुझे कुछ पता लगेगा तो मैं वीडियो के मादम से आपको बताऊंगा बाकी सभी लोग अपने तरफ से सार से बेतरीन है वो है कि चुनाओं होने वाला है तो चुनाओं में कोई भी कमी जो सरकार छोड़ेगी नहीं तो इसलिए आप सभी लोग कमर कस दीजी तो अच्छी खबर है सभी जितने भी छात्रों ने जो है इस कॉलसी का फाम डाला है सबसे आदा इंपॉर्टेंट यह कि 40 इस लाग को 27 दिसंबर तक मिलेगी रकाम सहियों की निदेशक ने बताया कि पहले आनलाइन आवेदन करने वाले 15 लाग छात्रों को के बेवरे का सत्यापन हो रहा है या काम 25 नॉमबर तक चलेगा 30 नॉमबर से इनके बैंक खाते में रासी भेज दी जाएगी यानि पहले 15 लाग छात्रों की खाते में बेजी जाएगी जिनका फाम पहले भर चुकाता ठीक है और जिन लोगों का फाम भाद में भरा जा रहे हैं आपको भी को पता है कि 30 नॉमबर लास्ट डेट है इन सभी की जो स्कॉलर से पहे वो 27 दिसंबर तक चात्रों के खाते में बेद दी तो ये जो है बहुत अच्छी खाबर है कि सभी चीज के लिए एक समय सीमा निर्दारित कर दी गई है कि कब-कब स्कॉलर से आई है और प्लस अब की बार जो 16 लाग छात्रों को जादा स्कॉलर से मिलने वाली है वही पर अगर हम बात करते हैं तो इसकी दूसरी अपडेट भी निकल के आई है मलब यही अपडेट है लेकिन दूसरे नियूज बेपर में आई है तो आज तक्रीबन हर जो नियूज बेपर है वहाँ पर जो है स्कॉलर सिफ को लेकर के अपडेट आई है हाला कि आप सभी लोग बार-बार मुझे पूछते हैं करेक्शन डेट क्या है तो अभी करेक्शन डेट को लेकर कोई जो है अथेंटिक अपडेट नहीं है अगर मुझे कुछ अथेंटिक अपडेट मिलती तो ही मैं आपको बताऊँगा औरने था मैं आपको नहीं बताऊँगा ठीक है आप लोगों ने पता नहीं कहां से बता है कि website पर 16 नॉमबर दी ह कोई है हलाकि मैंने भी देखा है बटो सो फर्जी उससे कोई मतलब नहीं है ठीक है अभी 16 नॉंबर से अगर हो नहीं हो तियार तो अब तक हो नहीं जाती है आप लोग बताइए आज कितने दिन हो चुके हैं आज 22 तारीक हो चुके हैं एक हपता होगा कि आभी करेक्शन नही देखाओंगा तो यही अपडेट है तो इसको पढ़ने कोई जरूरूत नहीं है वही पर हम बात करते हैं टी जी टी पी जी ती भरती को लिखर को लिखर के तो चैयन के बाद आब तानाती का सिखक्ट सहायग प्रावत मादमियों के सकूलों में ठीच चाहिचिल रसनातक ट बटक रहे हैं तो आप सभी को पता कि 2016 का जो टीजीटी पीजीटी जो भरती थी वो काफी ज्यादा उलज गई थी बीच में आप सभी को पता इसका पेपर भी बहुत दिन बाद हुआ और जब पेपर हुआ लोगों को जब जो न्यूकती देने का समया है तो भी वो बच्चे जो हैं भटक रहे हैं जिसे कि सभी लोगों को लगता है कि जो नहीं भरती आ रही हैं वही भरतीयां सब इंपोर्टेंट है बाकी जो पुरानी भरतीयां पुराने बच्चे जिन्नोंने फार्म डाला है वो सब बेवकूब थे इसलिए उनको भटकाया जा रहे है दो अधर आप लोग यहां पर देख सकते हो सारे बच्चों ने जो एक कृष्ण कुमार स्रिवास्तों को आल पसंक्या कालेज आवंटित कर दिया गया है और उनकी न्यूकती नहीं हो पा रही है सुनील कुमार पंडित को आर जी इंटर कालेज मेरट आवंटित किया गया है लेकिन ब बात करते हैं EWS चात्रों को लिकरके तो आयू सीमा में छूट का मुद्दा जो है वो गरमाया लिखा आकि बिधान सबाद चुनाओ करीब आते ही आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग यानि EWS वर्ग के अभ्यारतियों को भरती परिक्चाओं में आयू सीमा और परिक्चा सु में छूट दिये जाने की मांग तेज हो गई है एक तरफ अभ्यारतियों ने विधैकों सांस्टों मुख मंत्रियों को पत्र वेज़ कर EWS अभ्यारतियों सम्मेलन के दोरान मुख्य मंत्री के उपस्तिती में मंच से भी या मांग उठी प्रतियोंगियों का कहना कि भरतियों में दस फिजदी डेविलबलेस आरक्षन का लाव वाले अभ्यारतियों को सामिल होने के लिए अधिक्तम आयू सीमा में पांच वर्स की चूट मिली चाहिए प्रतियोंगी चात्र संगर समित के मीडिया प्रवारी प्रसाथ पांडे वह मुख्य मंत्री को लिखे पक्त में कहा है कि 2019 में केंद सरकार के सामान वर के अभ्यारतियों के लिए दस फिजदी तो हमें उनी लोगों की तरह हमको जो है उम्र में भी चूट चाहिए ये चीज़ें यहाँ पर जो है इन चात्रों जो है इसकी मांग की है जो है अगर आप चूट देही रहे हो तो नाम मातर का चूट मत दीजिए हमें एज में भी रिलेक्सेशन चाहिए यहाँ पर चात्र प्रतियों सुल्क के लिए भी बताया है कि सुल्क में भी हमारे डिसकाउंट होनी चाहिए कुछ ना कुछ छूट हमारे पास होनी चाहिए ठीक है और प्रदेश अस्तर पर अभियान शुरू करने की तयारी भी यहां पर स्टार्ट कर दी गई है आप यहां पर देख सकते हो ल कोहित कुमार अनुज अवस्ति दीपु नायक सुसम दूबे रजनीस कुमार लवी तयागी और अन्य प्रतियों को अभियान को तीजी से आगे बढ़ाने की जिम्मेदारी दी गई है तो आप देख सकते हो कि EWS के चात्र जो है अब यह जो है एकदम से आगे की तरब जैसे जैसे बिदान सबाद चुनाओ नजदी का रहा है यह लोग अपनी मांग को पूरी करने के लिए लगे हुए है तो यहाँ पर यह भी इन लोग का दावा है कि भईया 10% छूट अगर आप हमको दे रहे हो तो भईया जैसे जैसे सभी को चूट मिलता है कि उनको जो है नंबर में भी चूट मिलता है उनको जो है एज में भी चूट मिलता है उनको जो है क्या बोलते हैं उसको सुल्क में भी इनको चूट मिलता है तो हमको बिल्कुल ही जो है इन में दिया जाए क्यों कि आप लोगों को पता है कि जो जनरल वाले होते हैं और जो EWS वाले होते ह बस थोड़ा सा डिफरेंस जो है इनमें 10 परसन का चूट जो है एक्जाम में मिलता है तो एक्जाम के साथ-साथ ये छात्र जो है अपनी फीस में और अपना जो है एज में भी इलेक्सेशन 5 साल का कम से कम चार हैं बाकी जैसे इसे चुनाओ देखते हैं होता क्या है इसमें ब मिलते हैं हम लोग अपनी अगली वीडियो में किसी खास अबडेट के साथ तब ते के लिए कुछ रही है मस रही है जैहिन जैवार